Namaskar Dosto, मैं हूं Dr. Amrish Khari, आपका अपने YouTube channel doctor Khari पर स्वागत करता हूं। आज की इस video में हम बात करेंगे homeopathy medicine Croton Tiglium के बारे में। इस video में हम जानेंगे कि ये दवाई किन रोगों और किन लक्षणों में हम पेशेंट को देते हैं। जानने के लिए video पूरा देखें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हेल्थ रिलेटेड वीडियो से आप अपडेटेड रहें। दोस्तों, क्रोटन के बारे में बात करें तो ये दवाई जमाल गोटे से बनाई जाती है, यानी जमाल गोटे से जो पेशेंट को सिम्टम्स देखने को मिलते हैं वो इस दवाई के एंटीडोट के तौर पर काम करती है। यानी उसके कारण जो पेशेंट को शरीर में परेशानी आती है तो ये उसके एंटीडोट के तौर पर काम करती है। जैसे ही पेशेंट को जमाल गोटा देते हैं तो तुरंत ही कुछ समय के बाद पेशेंट को डायरिया लग जाता है। ऐसे ही इस दवाई के लक्षण होते हैं, यानी जिन लोगों को खाना खाने के बाद या कुछ भी पीने के बाद एकदम से डायरिया लग जाए, दस्त लग जाए, तो उसमें ये दवाई असरदार रहती है। ये दवाई देने से पेशेंट को ऐसे डायरिया में काफ़ी राहत मिलती है। ये दवाई और भी काफ़ी रोगों में काम आती है, जैसे कि स्किन डिजीज़ में पेशेंट को अगर eczema हो, eczema में बहुत असरदार रहती है। इसके अलावा ब्रेस्ट अफेक्शन में भी ये दवाई दी जाती है। कोल्ड एंड कफ होने पर भी ये दवाई हम पेशेंट को दे सकते हैं। चलिए अब इनके सिम्टम्स जान लेते हैं कि किन सिम्टम्स यानी लक्षण होने पर ये दवाई दी जाती है। दोस्तों, सबसे पहले इसके डायरिया के सिम्टम्स की बात कर लेते हैं। दोस्तों, पेशेंट को डायरिया गर्मी के मौसम में लगे या फिर फ्रूट्स खाने से लगे, मिठाई खाने से लगे या मीट खाने से लगे तो उसमें ये दवाई दी जाती है। दोस्तों, पेशेंट अगर कुछ भी खाता है, इवन अगर पानी तक पीता है, तो तुरंत ही उसके पेट में दर्द होता है और एकदम से डायरिया लगने की शिकायत आनी शुरू हो जाती है। दोस्तों, पेशेंट की डायरिया को अगर एक सेंटेंस में बोला जाए तो coming out like a shot की तरह पेशेंट का डायरिया होता है, यानी तुरंत ही निकासी देखने को मिलती है। सबसे पहले पेशेंट को पेट में झटके लगते हैं, दर्द होता है और अचानक ही डायरिया हो जाता है। पेशेंट के डायरिया की बात करें तो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में होता है, बहुत पतला होता है और येलोइश होता है। ऐसे केस में अगर पेशेंट को ये दवाई दी जाए तो ऐसे डायरिया में काफ़ी राहत मिलती है। इसके कफ के सिम्टम्स की बात करें तो पेशेंट जब भी सोने जाता है और उसके बाद उठता है तभी उसको खांसी शुरू हो जाती है। ख़ासतौर पर ये सिम्टम्स रात को देखने को मिलते हैं। अगर पेशेंट दिन में सोता है तो उसको कोई परेशानी नहीं होती है, लेकिन जब रात में जाता है, बिस्तर पर जाती है, एक बार खांसी होती है और जब उठता है रात को कभी भी आंख खुल जाए पेशेंट की तभी खांसी होनी शुरू हो जाती है। पेशेंट को सांस लेने में दिक्कत होती है, पेशेंट का दम घुटता है, सेंसिटिव टू डीप ब्रीथिंग की समस्या होती है, यानी सही से पेशेंट सांस नहीं ले पाता है। पेशेंट को नाक में इरिटेशन होती है, गले में इरिटेशन होती है। जब भी सही से सांस लेने की कोशिश करता है पेशेंट तो सांस लेने में दिक्कत होती है। इसके एग्रावेशन की बात करें तो मैंने आपको बताया कि जैसे ही पेशेंट सोने जाता है उसका पिलो पर सिर लगता है तभी खांसी आनी शुरू हो जाती है। ऐसे लक्षणों में ये दवाई देने से पेशेंट को कफ में काफ़ी राहत मिलती है। दोस्तों, इस दवाई को हम ब्रेस्ट अफेक्शन में भी दे सकते हैं। महिलाओं में अगर पेशेंट को छाती में दर्द देखने को मिलता है तो ये दवाई देने से उसमें भी लाभ मिलता है। दोस्तों, अब इसके स्किन के सिम्टम्स की बात कर लेते हैं, यानी त्वचा रोगों के सिम्टम्स की बात कर लेते हैं। पेशेंट को पूरे शरीर पर कहीं भी eczema हो तो उसमें यह दवाई असरदार रहती है, लेकिन अगर ख़ास तौर पर जेनिटल एरिया पर पेशेंट को खुजली होती हो, eczema हो गया हो, या फिर स्कैल्प यानी सिर में पेशेंट को eczema हो गया हो तो उसमें ये दवाई बहुत असरदार रहती है। ऐसी eczema में या स्किन कंडीशन में पेशेंट को बहुत ज़्यादा खुजली देखने को मिलती है, लेकिन पेशेंट खुजला नहीं पाता है क्योंकि वो एरिया बहुत सेंसिटिव हो जाता है। हल्के से पेशेंट ऐसी जगह पर जब भी खुजली होती है तो हल्के से रब करता है और उसको आराम मिल जाता है। ऐसे में पेशेंट तेज़ से नहीं खुजलाता है, लेकिन सीवियर कंडीशन की खुजली होती है। ये सिम्टम्स अगर जेनिटल एरिया पर देखने को मिलते हों, स्कैल्प पर eczema हो गया हो उसमें देखने को मिलते हों, यानी कुल मिलाकर मेल पुरुषों में जब अंडकोश में खुजली होती है तो उसमें ये दवाई देने से काफ़ी राहत मिलती है। और बहुत तेज़ सीवियर कंडीशन की खुजली हो लेकिन पेशेंट खुजला नहीं पाता है, जब भी खुजलाता है तो उस एरिया बहुत सेंसिटिव हो जाता है। ऐसी कंडीशन में दवाई असरदार रहती है। इस दवाई की डोजेज और पोटेंसी की बात की जाए तो ये दवाई डॉक्टर की सलाह के बगैर नहीं देनी चाहिए। अगर आपको ऐसे सिम्टम्स देखने को मिलते हैं तो एक बार अपने होम्योपैथिक डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कर लें। ये दवाई काफ़ी सारी पोटेंसीज में यूज़ की जाती है, जैसे six C H, thirty C H, two hundred C H. Doctor की सलाह के बगैर इस दवाई को न लें, नहीं तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर आप हमसे संपर्क कर इलाज या सलाह ले सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट सेक्शन में हमें बताएं कि हमारी वीडियोज़ आपको कैसी लगती हैं। Thank you.